Hello friends, I am your acupuncturist Abid Khan. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है वो है High blood pressure. आज मैं आपको पाँच ऐसे Acupressure Acupuncture पॉइंट बताऊंगा जो High blood pressure को ठीक करने में काम करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, आजकल ब्लड प्रेशर की बीमारी बहुत आम हो चुकी है। हर तीसरे दूसरे आदमी को ब्लड प्रेशर डायग्नोज होता है। ब्लड प्रेशर एक साइलेंट किलर की तरह भी जाना जाता है। इसके कोई सिम्टम्स नहीं होते, मगर अंदर ये बहुत इंटरनल डैमेज करने में सक्षम है। High blood pressure को अगर टाइम रहते कंट्रोल नहीं करा गया, मैनेज नहीं किया गया, तो इसकी वजह से हार्ट अटैक भी आ सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, किडनी फेलियर हो सकता है। आजकल ज़्यादा स्ट्रेस की वजह से, आपके रहन सहन की वजह से या खान पान की वजह से High blood pressure के केसेस बहुत देखने को मिलते हैं। मैं जो आपको पांच Acupressure Acupuncture पॉइंट बताऊंगा High blood pressure को ठीक करने के लिए, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, लगभग डेली प्रैक्टिस में यूज़ होते हैं। मगर उन पॉइंट्स को दबाने से पहले आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें। अगर आप मेडिकेशन पे हैं ब्लड प्रेशर की, तो बिना डॉक्टर की सलाह से आप वो मेडिकेशन ना छोड़ें। जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं वो इन पॉइंट्स को यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें, क्योंकि कुछ पॉइंट्स जो ऐसे हैं जो प्रेगनेंसी में नहीं यूज़ किए जाते। तो ब्लड प्रेशर को लो करने के लिए सबसे पहला जो पॉइंट है वो है हार्ट सेवन। हार्ट सेवन जो है आपके रिस्ट के रिस्ट क्रीज है, उसके बिल्कुल बाहरी तरफ ये आपका जो है अल्नार साइड पे ये हार्ट सेवन पॉइंट है। इसको इस तरह से पंप करके प्रेशर देना है तीन से चार मिनट के लिए, दोनों हाथों में करना है। ये देखिए, ये पॉइंट है, दूसरे हाथ में ये यहाँ होगा। और दूसरा जो पॉइंट है ब्लड प्रेशर को लो करने के लिए वो है पेरिकार्डियम सिक्स। ये रिस्ट क्रीज से तीन उंगलियां रखेंगे आप इस तरीके से, और यहाँ पर यह पॉइंट होगा। यहाँ से जो दो टेंडन्स जाती हैं, ये टेंडन है, इस टेंडन के बीच में पी सिक्स पॉइंट है। इसको भी इस तरीके से पंप करना है, प्रेशर देना है तीन से चार मिनट के लिए, और ये भी दोनों हाथों में होगा पॉइंट। रिस्ट क्रीज से तीन उंगलियों के नीचे ये पॉइंट है, दोनों टेंडन्स के बीच में ये पी सिक्स पॉइंट है। तीसरा जो Acupuncture पॉइंट है, Acupressure पॉइंट है, वो है L I four. L I four हाथ को इस तरह से उंगलियों को जोड़ लें और ये मसल का जो सबसे ऊपरी हिस्सा होगा, सबसे ऊपर का टिप है, ये एल आई फोर है। इसको भी इस तरीके से आपको प्रेशर देना है और ये भी दोनों हाथों में पॉइंट है। आइए अब जानते हैं दूसरे एक्यूपंक्चर Acupressure points के जो बीपी को लो करने में हेल्प करते हैं। चौथा जो Acupressure और Acupuncture पॉइंट है बीपी को लो करने के लिए, High blood pressure को ठीक करने के लिए, वो है liver three. Liver three web margin से अंगूठे और उंगली के बीच में जो वेब मार्जिन है इससे दो चुन के ऊपर यहाँ लीवर थ्री है। इसको भी इस तरीके से प्रेशर देना है और दोनों पैरों में है ये पॉइंट, बायलेटरल है। यहाँ वेब मार्जिन से दो चुन के ऊपर यहाँ पर लीवर थ्री है। लीवर थ्री को ताइचोंग भी बोलते हैं चाइनीज़ में, और ये दोनों पैरों में इस तरह इस तरह से प्रेशर देना है। तो ये है लीवर थ्री, ये चौथा पॉइंट है। आइए अब चलते हैं पांचवें पॉइंट की तरफ। जो पांचवा Acupressure एंड Acupuncture पॉइंट है वो है G B twenty, gall bladder twenty. Gall bladder आपकी गर्दन के पीछे जहाँ पे ये हेयर लाइन दिख रही है, ये ग्रूव है, ये मसल है। मसल के लेटरल साइड पर यहाँ ग्रूव में ये जो गड्ढा बनता है यहाँ पर, यहाँ पे जी बी ट्वेंटी है, गॉल ब्लैडर ट्वेंटी। इसको भी इस तरीके से प्रेस करना और ये दोनों साइड पे पॉइंट है, एक इस गड्ढे में, एक इस गड्ढे में। तो इन दोनों पॉइंट को आप अपने दोनों हाथों से इस तरह से प्रेस कर सकते हैं, प्रेशर दे सकते हैं तीन से चार मिनट के लिए इस तरीके से। तो ये था पांचवा पॉइंट High blood pressure को ठीक करने के लिए। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you very much. See you next time.